हेलो दोस्तों, अमरीकी राष्टर पते इस महीने जब भारत दोरे पर आएंगे तो उस दोरां दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेटियम का भारत में उद्गाटन करेंगे यह स्टेडियम इसलिए चर्चा में है क्योंकि यह दिनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्ट्रेडियम बन जाएगा आईए इस ट्रेडियम के बारे में कुछ रोचक तत्यों को जानते है मोटेरा एहमदाबाद में स्थित सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम जो की 1982 में बना था उसको 2015 में गिरा दिया गया था लेकिन अब इसका पुन निर्मान किया जा रहा है 23 फरवरी रविवार को अमेरीकी राष्टपती ट्रम पारत के दो दिवसिय दोरे पर आ रहे हैं इस दोरान वो अहमदाबाद भी पहुँचेंगे और इस स्टेडियम का उद्गाटन करेंगे सहर के मोटेरा इलाके में हाल ही में बनाए गए सरदार वललबबाई पटेल स्टेडियम का उद्गाटन हमारे प्रदान मंतरी नरेदर मोधी भी करेंगे और सबा को भी संभोधित करेंगे इस क्रिकेट स्टेडियम को लगबग 700 करोल यानि 100 मिलियन डोलर की लागत से तयार किया गया है जिसकी आधार सिला 16 जनवरी 2017 में रखी गई थी यह cricket stadium औस्टेलिया के एतिहासिक Melbourne Cricket Ground और Kolkata के Cricket Ground Eden Garden से भी हर मामले में बढ़ा है विश्व के सबसे बड़े इस cricket stadium को नए सीरे से तयार किया गया है जिसकी दर्शक समता एक लाख दस हजार है इस stadium का निर्मान 63 एकड में किया गया है इस cricket stadium में तीन practice ground और एक indoor cricket academy है इसके parking area में तीन हजार कार और दस हजार दो पहिया वाहनों को पार्क किया जा सकेगा इस stadium में 76 corporate box, 4 dressing room, एक club house और Olympic size का एक swimming pool है गुजरात cricket association ने stadium पर योजना को Larson and Tubro L&T को सुप दिया जबकि इसकी designing architecture firm populous द्वारा की जाएगी यह वही firm है जिसने Melbourne Stadium डिजाइन किया था जो Australia में है और अभी तक दुनिया का सबसे बड़ा cricket stadium है इस stadium में दर्शकों की क्समता लगबग 1,24 लाख है जबकि मोटेरा stadium की क्समता लगबग 1,10 लाख दर्शकों की होगी इस मेदान का drainage system बहुत अच्छा बनाया गया है बारिस खत्म होने के 20 मिनट के अंदर मेदान को खेल सुरू करने के लिए तयार किया जा सकता है इसके अलावा ड्रेसिंग रूम में भी जीम की सुईदा है मोटेरा stadium 1983 में चालू हुआ था और जब 1987 में सुनिल गावसकर ने इस मेदान पर अपना 10,000 वाट टेस्ट रन बनाया था तब यह लोगपरी हो गया था सुनिल गावसकर इस मुकाम पर पहुँचने वाले पहले बल्ले बाज थे इसी मोटेरा मेदान पर भारत्य दिगज कपिल देव ने रिचर्ड हेडली के 431 टेस्ट विक्टो के विश्वर एकोर्ड को तोड़ा था दिगज सचिन टेडूल करने 1999 में इस मेदान पर अपना पहला दोरा टेस्ट सटक बनाया था स्टेडियम के पूरा होने के बाद दुनिया के टोप 10 सबसे बड़े स्टेडियम हो की सूची में पुल 5 सबसे बड़े स्टेडियम बारत में होगे वीडियो कैसे लगा? कमेंट करके जरूर बताए और प्लीज हमारी चैनल सुर्यांसी ज्यान को सबस्क्राब जरूर करे और बेल आइकन ट्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी इंफरमेटिव वीडियो मिलती रहे थेंक्यू